दुनिया के कई देशों में भी देखागा जहाए एक प्रकार से वाइबरंट लोक तंत्र है वहाँ पर ऐसे बहुत कम ही उदान दिख्याई पड़ते हैं और इसका कारण्थ है कि दस साल में देश की बाहरी सुरक्षा, देश की आंत्रिक सुरक्षा और देश की रक्षा प्रणाली इसको मजबूत करकर एक सुरक्षित भारत बनाने में नरेंद्र मोधी सरकार ने बहुत बड़ी सफलता मोधी जी के नित्रूतों में प्राप्त की ह सिक्सा के अंदर आमुल चूर परिवर्थन, हमारे चीर पुरातन सिक्सा सैक्सिनिक मुल्यों को समाहित करते हुए, हमारी भासाओं को गवरनवाईत करते हुए और आधूनिक से आधूनिक सिक्सा को समाहित करते हुए नई सिक्सा निती लाने का काम नरेंद्र मोधी जी ने क गराज मैं बहुत फक्र के साथ कह सकता हूँ कि भारत पूरी दुनिया में उत्पादन का सबसे चहता केंडर बन चुका है और यह वास्तविक्ता है। हमारी डिजिटल इंडिया की योजना को दुनिया के कई देश समदना भी चाते हैं, स्विकारना भी चाते हैं और उसको अपने विकास का आधार भी बनाना चाते हैं। भारत का अंतरिक्स के शेत्र में भ्रवी से उजवल है, इसको एकनोलेज करते हैं। ही पड़ती हैं। युवाओं के एलिए धेर सारे मौके तरासे गए हैं। आज भारत का युवा भारत के नए प्लेट्फंप पर खड़ा होकर विश्वके युवा के साथ दो दो हाथ। तो अमित्शा को आप सुन रहे थे और उन्होंने प्रेस कांफरेंस की ग्रिह मंत्री अमित्शाह ने और साथी बुकलिट भी एक जारी की हैं अमित्शाह ने। एक्सपोर्ट की सिजी में आएंगे और किसान की माली हालत भी सुद्रेगी। 2047 में महान भारत की रतना के संकल्प के साजीदार बने और भारत के विकास की यात्रा के भी साजीदार बने। एक प्रकार से 140 करोड की जनता को इतने महान लक्स के साथ जोड़ना एक बहुत बड़े विश्वस्नी अता का प्रमान है जो मोदी जी में देश की जनता देखती है। तीसरे मेंडेट के बाद 100 दिन समाप्त हो रहे हैं, 100 दिन में लगबग लगबग 15 लाग करोड रुपे की परियोधनाओं को चालू किया गया है। महराश के वदवान में 76,000 करोड की लागत से मेगा पॉर्ट वनेगा जो पहले दिन से ही विश्वके 10 प्रमुक बंदर गाहों में सामिल होगा। 49,000 करोड की 25,000 अनकनेक्टेड गाहों को जोडने की योजना, ए योजना 100 की आबादी वाले गाहों को भी जोडेगी। तो एक प्रकार से मजले, तोले और आदिवासी क्षेतरों की छोटी वसाहतों को भी अब रोड से बारमासी करेंक्टी दी जाएगी। 50,600 करोड की लागत से भारत के बड़े रोडों को भी बढ़ाने का नेनाय नरेंद्र मोधी सरकार ने किया है। बैंगलोर मेट्रो के फेज तीन, पुने मेट्रो, धाने इंटिग्रर रिंग मेट्रो और कई सारे मेट्रो के प्रोजेक्ट भी हमने इस वाद दिन में आगे बड़ा है। किसानों को और कुशी का जहां तक सवाल है, सत्तरवी की प्रदान मंत्री किसान सन्मान योजना की साड़े 9 करोड किसानों को 20,000 करोड रुपया वित्रित किया गया। और अभी तक कुल 12,33,000,000 को 3,000,000 करोड रुपया वित्रित किया गया है। खरीब फसलों का MSP बढ़ाया गया है। मैं MSP पर जरूर कहना चाहूंगा कि आप लोग भी आंकडों का ध्यान करियेगा। UPA सरकार और कॉंग्रेस की राज्य सरकारों से कई गूना ज्यादा MSP की खरीदी भारतिय जनता पार्टी की नरेंद्र मोधी सरकार ने की है, हमारी NDA सरकार ने की है। यही बताता है कि यह सरकार किसानों के हीतों को समर्पित है। मक्के से इथेनोल के उत्पादन के लिए सहकारी चीनी मिलोके इथेनोल उत्पादक इकायों का मल्टी फीड इथेनोल इकायों में दुपान तरण किया गया है। अब वुन्नकेवल गन्ने के रश से मक्के से भी इथेनॉल उत्पाद कर पाएंगे, तो जिस वक्त देश में चीनी की जरूर्यात होगी, तब गन्ने का रश का उपयोग नहीं होगा, मक्के का उपयोग होगा, और चीनी ज्यादा होगी, तब चीनी के रश से इथेनॉल बने हमने प्याज और बासमती चावल की नियुनियतम निरियात मुल्य MEP को हटा दिया गया है, प्याज पर निरियात सुल्क 40 प्रतिसत से 20 प्रतिसत करा है और एग्री शोर नाम का एक नया फंड लॉंच करने का भी हमने काम किया है मध्यमवर्ग को भी इसोव दिनों में कई सारी राहत दी गई है, टैक्स राहत 7 लाग तक की आए पर अब कोई टैक्स नहीं लगेगा वन रैंक वन पेंशन का तीसरा वर्ज संसकरन लागू कर दिया गया है और तीन करोड घर प्रदान मंत्री आवास योधना के तहट स्विक्रूत किये गए हैं सहरी योधना के तहट एक करोड घर और घ्रामेड इलाकों में दो करोड घर प्रदान मंत्री सुर्यगर मुप्त बिजली योधना एक प्रकार से 2024 के बीच धाई लाक से ज्यादा गरों में सहर उर्जा का सिस्टिम अब तक लग चुका है एक अनूठी योधना है जिससे मध्यमवर के परिवारों का बिजली का बिलतो मुप्त होई जाता है साथ में सहर उर्जा के हमारे लक्स की पूर्टी के लिए भी वो कंट्रिब्यूट करते हैं PME Bus सिवा Environment Friendly System तयार करने के लिए लगबग 3400 करोड की सहायता से हमने PME Bus सिवाओ की स्विकृति दी है और स्टार्ट अप को वित्ति रहत और इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए स्टार्ट अप पर 31% का बोज डालने वाले एंजल टेक्स को समाप्त करने का भी भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने दिया है National Industrial Corridor Development Program के तहर बार इंडस्ट्रियल जौन बनाये जाएंगे जो बार इंडस्ट्रियल जौन बनाये जाएंगे वो कहीं न कहीं बड़े National Highway से लिंक होंगे इसके आसपास होंगे इस National Industrial Corridor Development Program के तहर बारा इंडस्ट्रियल जौन देश के हरक शेत्र में बनाने का हमने नेनय किया है सबसे महतोपूर नेनय मद्यमवर के लिए मुद्रा रोन की सिमा 10 लाग से बढ़ा कर 20 लाग कर दी गई है पुराने रोन का जिन्होंने सफलता पुर्वक भुक्तान किया है वो सभी को इसका फाइदा मिलेगा MSME के लिए Credit Guarantee Scheme सुरू की गई छोटे व्यापारियों और छोटे उद्यमयों को बिना गैरंटी से इससे रोन मिल पाएगा और उनके व्यापार को नई सरलता और सामर्थ दोनों मिलेगा ससक्त युवा एक किसी भी देश के विकास की प्राथमिक सर्थ है 2 लाग करोड के PM पेकेज की घुशना हमने की है जो 5 साल में 4 करोड 10 लाख युवाओ को इसका लाब पहुँचने वाला है एक करोड युवाओ को टॉप कंपनी में इंटर्ण्सीप के अउसर एलाउंस और एक मुष्ट सहायता रासी देने का भी नेनय हमारी सरकार ने किया है केंद्र सरकार ने भी लगबग लगबग कई हजार नियुक्तियों की घुशना की है कैपिटल एक्स्पेंडिचर को बढ़ा कर 11,11,000 करोड तक पहुचाना यह अपने आप में एक मिल का पत्थर है इससे कई युवाओ को रोजगारी के नए अवसर पैदा होंगे और हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर भी मजबूत होगा PLI स्कीम और 12 इंडेस्ट्रिल जौन के विकास से भी तजग्य युवाओ की नौकरियों का स्रूजन होगा स्टार्ट अप और MSME के लिए जो वित्य प्रोस्ताहन हमने दिया है वो भी युवाओ के लिए कारगर साबित होने वाला है दिन दयाल अंतियोदय युदना के तहट 10 करोड से अधीक महिलाओ को संगठीत कर 90 लाग से अधीक स्वयम सहायता जूत बनाए गए हैं और लगपती दिदी युदना के तहट 11 लाग नई लगपती दिदियों को ये 100 दिन में प्रमान पत्र दिया गया है एक करोड से अधीक लगपती दिदियां प्रतिवर्स एक लाग रुपया सालाना कमाई कर रही हैं ये महिलाओ के लिए एक लाग का रासी एक स्वपन मना जाता था आज हो स्वमान के साथ अपना जीवन जी दे इसके साथ परियटन दिदियों जो गाईड का काम करेगी परियटन मित्रों और ड्रॉन दिदी के माध्यम से सेल्प हेल्प ग्रूप और युवाओ को परियटन से जोडने का काम भी हमने किया है प्रदान मंत्री जन जातिये उननत ग्राम अभियान इसके तहट 63,000 जन जातिये गाउं का पून विकास किया जाएगा जिसे 5 करोड आदिवासियों की आर्थिक स्तिती में सुधार आएगा युदना के तहट गाउं को प्रात्मिक जरूरियातों से और प्रात्मिक सुविदाओं से संपून यूक्त किया जाएगा अनुसी जन जाति के दिव्यान व्यक्तियों के लिए 3,000,000 नए पहचान प्रत्र एक अभियान चलाकर एक सौधिन में दिये गएं एक लव्य मॉडल आवासियों विध्यालय एक नए पहलूओं के साथ नए आयामों के साथ फिर से इंट्रिडूज हो रहा है वकप संसोधन विधेक 2024, वकप संपत्यों के प्रबंधन और संडक्षन और उसके दुरूपयोग तिनों के कमिटेड है और आने वाले दिनों में पाहलामेंट में इसको पारित किया जाएगा आयुशमान भारत योधना आद्देश के कई करोड लोगों के सरल जीवन का आधार बनी हुई है पांच लाग तक का स्वास्त से जुड़ा सभी खर्चा एंडिये की नरेंडर मोदी सरकार उठा रही है और ये प्रदान मंत्री जी का बड़ा महतोकांक्सी पोग्राम है पांच लाग तक का मुप्त कवरेज दिया जाएगा इसमें जो घरीब घर में 70 साल से अधीक वाले लोग हैं उनको अपने कार के अलावे और पांच लाग दिया जाएगा तो उनका कवरेज एक प्रकार से 10 लाग तक किया जाएगा करिब करिब साड़े चार करोड परिवारों के छे करोड व्रुद्ध नागरिकों को इसका फाइदा मेगा इसमें आई की कोई सिमा नहीं रखी गई है 75,000 नई मेडिकल सीटे बढ़ा कर हम मेडिकल एज्यूकेशन के लिए विदेश पर की निर्भरता को लगबग लगबग समाप्त कर देंगे हमारी पूरी रिक्वार्मेंट ए 75,000 सीट बढ़ने के साथ ही पूरी हो जाएगी और इसके लिए हमने 3 साल का लक्स रखा है नियमित ठिका करन के लिए उसको डिजिटल बनाने के लिए यूविन पॉर्टल भी यही 100 दिन में सुरो किया गया और देश के डॉक्टर की एक सेंट्रलाइज रिपोजटरी बनाने का काम भी इसी 100 दिन में हुआ है 23 अगस्त को पहला अंत्रिक्स दिन मनाय गया है इससे कीशोरों को और युवाओ को अंत्रिक्स के खेत्र में रूची लेने के लिए प्रोच्चाहन देने के लिए और उनका हैंड होडलिंग करने के लिए धेर सारी योधना इस सुरू की गई अंत्रिक्स टार्टप के लिए 1000 करोड के वेंचर कैपिटल फंड की योधना भी हुई आपदा प्रबंदन के लिए राष्टियत डेटाबेज और ग्रामिन भूमी रेकोर्ड के लिए भूवन पंचायद पोर्टल भी सुडू किया गया सेमी कंडक्टर गुजरात के सानन में सेमी कंडक्टर की इकाई स्थापित की गई और मैं आपको बड़े विश्वास के साथ बताता हूं कि आने वाले दस सालों में भारत सेमी कंडक्टर के क्षित्र में एक बहुत बड़ा प्लेयर बनके उपरेगा लॉयन ओडर का जहां तक सवाल है पुराने बिटिशरों ने बनाए हुए अपरादिक कानूनों को बदल कर एक जुलाई दोजार चौबीस को तीन नए कानून इंप्लिमेंट किये गए भारतिये डंड सहिता भारतिये नागरिक सुरक्षा सहिता और भारतिये साक्स अधिन यह ठीनों क्रिश्टिस सिस्टीम के पूर्ति करने वाले कानून आने वाले दिनों में हमारी क्रिमिनल जस्टिस सिस्टीम को नकेवल लोक भोग्य बनाएंगे, लोगों को न्याय मिलने का एक सरल रास्ता होगा, समय पर न्याय मिलने की सरुवात होगी और मैं बड़े विश्वास के साथ आपको बताना चाहता हूँ कि तीन साल के बाद जब इसका complete implementation समाप्त होगा हम दुनिया में सबसे आधुनिक criminal justice system रखने वाले देशों में से एक बन जाएंगे सहरी बाड़ प्रबंदन के लिए 6350 करोड रुपिय की नई योदना देश में पहली बार लाई गई लड़ाख में पांच नए जिले बनाए गए 25 जुन को समविदान हत्या दिन मनाने का फैसला करकर आने वाली पीड़ी को emergency जैसे काले दोर से देश को न गुजरना पड़े इसलिए जागरूत करने का एक हमेशा के लिए प्रयास करने का नेना लिया गया पूर्वत्तर में हाइड्रो इलेक्ट्रो परियोधनाओं की मनजूरी दी गई लगबख 41 करोड उपिया के साथ और राष्ट्रिय ग्रीन हाइड्रोजन मिशन को सेकंट रिच को भी सुरू कर दिया गया मित्रो पियम मोदी जी का यूद के बीच में रूस और यूक्रेन की महत्वपूर यात्राओं पूरी दुनिया आज के साथ नजर गड़ा कर बैठी है पहली बार भारत में इनोशकों की विश्व धरोहर समीति की बैठक हुई आने वाले दिनों में इससे हमारी कई धरोहरों को वापिस लाने में हमें बहुत बड़ा फाइदा होने वाला है आपदा प्रबंदन अधिनियम इसको 2024 में लोकसभा में पेश किया गया है और मैं मानता हूँ कि अर्बन फ्रड मैनेजमेंट अगनी समन सेवाएं ग्लेसियर जिल्वी स्पोर्ट फ्लड और अन्यट डिजास्टर के मिटिगेशन के हितु यह जो आपदा प्रबंदन अधि प्रबंदन अधिनियम लाया है वो सब जरूरियातों को आज के दिन की पूरा करेगा और इसके लिए 12,554 करोर की योधिना भी इस सब विशिष्ट आपदाओं के लिए मिश्चित किये गए हूँ चार सतंबर को 35 सालों के संगर्स के बाद त्रिपूरा में NLFT और ATTF के साथ 37 समझोता किया गया मानस हेल्प लाइन नार्कोटिक्स की रोकदाम के लिए और सुचनाओं के लिए शुरू की गई अगले 5 साल में 5000 साइबर कमंडो तयार किये जाएंगे और साइबर अपराद क के लिए सस्पेक्ट रजिस्ट्री भी तैयार की जाएगी मित्रों इस सौ दिन में इतना सारा जो काम उसको अंजाम देने में सफलता मिली है उसका कारण है जब हम चुनाओं में गए राधनितिक पार्टियां और चुने उवे प्रतिनितितों चुनाओं में गए थे परन्तु मोदी जी ने चुनाओं के छे मेंने पहले ही बीरोक्रसी को एक काम दिया था कि पाइपलाइन में जितनी भी चीज़े पड़ी है जो भी नई सरकार आएगी उसके लिए समाप्त करकर रखे जिससे देश के विकास के घती में बाधान उत्पन हो इसी का परिणाम ह है कि ये लगबग लगबग लाखो करोडों के काम सौ दिन के अंदर ही हम कैबिनिट तक की पूरी प्रोसीजर और कई जगे तो टेंडरिंग भी समाप्त कर चुके हैं इसके कारण देश की विकास की गती न केवल बढ़ेगी देश सुरक्षित संपन होगा और नई सिक्सा निति को इंप्लिमेंट करकर सिक्सा के सित्र में भी हम आगे बढ़ेंगे मैं आसा करता हूं कि मोदी जी के नेत्रुत में यह जो विकास का रत चला है वो आगे पर भी चला रहेगा इसका हम सभी को विश्वास हैं अब आप सब इसके बारे में कुछ पूछना चाहते हैं जरूर पूची है größer लूओंगा सबसे पहले आप अपना और अपने संस्थान का परिषय अवर्श दियें सो सबसे पहले सोलह शूरो mo की बात आपने कही है लेकिन मेरा सवाल है विक्षित भारत में जो राजनेतिक विमर्स है भासा का जो विमर्स है उस पर सवाल करना चाहता हूं हर्याना में चुनाव चल रहे हैं कॉंग्रिस के एक सांसत जै प्रकाश जी ने कहा है के महिलाएं अगर लिपिष्टिक लगाकर और पाउडर लगाकर एक मिटेक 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 जी सर्थ भाई मैं रोज आपके लिए उपलब्द हूं आज के प्रेस कॉंफरेंस का विस्यानतर नहों इसके लिए मेरे आपसे सबसे विननती है कि सौत दिन में अगर कोई सवाल हो तो जरूर करिए रूची नहों तो जो झालय कोई सवाय किसे विस्यानतर नहों यहाए ऊत्यूब्द बाहारा हुद स्कॉत प्रेड़ के लिए जयो ठीकर यिए रूर्णापरेंस कि विए यहारी नहों पीकर लिए आवरेंस कॉंची और आपका बदसे प्रेस का टूर्णापरेंस जजज़ कि बद्स पर्मार